वेलकम फ्रेंड्स, तो आज हम जानेंगे सी के logicaloperators के बारे में, उदाहरण के साथ डिटेल में समझेंगे। सी में कितने प्रकार के लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं और कैसे प्रोग्राम में लॉजिकल ऑपरेटर काम करते हैं, ये सब हम देखेंगे एक एक करके। तो चलिए देख लेते हैं। Logical operator in C. C में लॉजिकल ऑपरेटर किसे कहते हैं? सी में टोटल तीन तरह के लॉजिकल ऑपरेटर मौजूद है। वो क्या करता है, लॉजिकल ऑपरेटर काम क्या करता है? लॉजिकल ऑपरेटर दो और दो से ज़्यादा लॉजिकल एक्सप्रेशंस को, कंडीशन को या फिर कोई बुलियन वैल्यू यानी कि वन ज़ीरो को कंबाइन करता है और उसको रिजल्ट को एनालाइज करता है। एनालाइज करके चेक करता है कि रिजल्ट ट्रू है या false है। सी में तीन तरह के लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं, लॉजिकल एंड, लॉजिकल और और logicalnot. तो हमने पहले देखा है कि दो और दो से ज़्यादा लॉजिकल एक्सप्रेशन या फिर कंडीशन के ऊपर डिपेंड करके, यानी कि ट्रू और false निकल कर आता है, रिजल्ट आता है उसका, उन लॉजिकल एक्सप्रेशनों का रिजल्ट आता है या फिर कंडीशनों का रिजल्ट आता है, वो जो रिजल्ट निकल कर आता है, अब उन रिजल्ट के ऊपर डिपेंड करके लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म होता है। और किस तरह का लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म होगा वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा लॉजिकल ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं, लॉजिकल एंड और या फिर logicalnot. तो चलिए तीनों लॉजिकल ऑपरेटर को एक साथ देख लेते हैं। लॉजिकल एंड जो ऑपरेटर होता है ये एक बाइनरी ऑपरेटर है, लॉजिकल और ये भी एक बाइनरी ऑपरेटर है, यानी कि इन दोनों ऑपरेटर को परफॉर्म करने के लिए दो ऑपरेंड की ज़रूरत होती है, जहां पर logicalnot एक unary operator है, क्योंकि इस ऑपरेटर को काम करने के लिए सिर्फ एक ऑपरेंड की ज़रूरत होती है, जहां पर लॉजिकल एंड और लॉजिकल और दोनों को ही दोनों ऑपरेंड की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए इसे बाइनरी ऑपरेटर कहा जाता है और इसे unary operator कहा जाता है। तो चलिए एक एग्जाम्पल के मदद से हम लॉजिकल एंड को समझते हैं। हम पहले ही कह चुके हैं कि लॉजिकल एंड एक बाइनरी ऑपरेटर है, इसीलिए इसको एग्जीक्यूट होने में दो ऑपरेंड की ज़रूरत पड़ती है। लॉजिकल एंड के लिए हमने जो एक्सप्रेशन रेडी किए हैं इसका दो पार्ट है, एक्सप्रेशन वन, एक्सप्रेशन टू, और उसके बीच में हमने लॉजिकल ऑपरेटर को यूज़ किया है। यहाँ पर एक्सप्रेशन वन से जो वैल्यू निकल कर आएगा, यानी कि ट्रू है कि false है, इसके ऊपर से जो वन और ज़ीरो वैल्यू आएगा, और एक्सप्रेशन टू के अंदर से भी जो वैल्यू आएगा। उन दोनों वैल्यू को लॉजिकल ऑपरेटर कंबाइन करेगा, उसके बाद लॉजिकल ऑपरेशन एग्जीक्यूट करेगा और ट्रू या false ये रिटर्न करेगा। यहाँ पर एक्सप्रेशन वन पर देखिए five is equal to is equal to five, यानी कि हमने पहले वाले वीडियो में हम देख चुके हैं कि ये छोटा वाला जो एक्सप्रेशन है इसमें इक्वल टू ऑपरेटर का यूज़ किया गया है और यहाँ पर five is equal to is equal to five यानी कि ये सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए ये ट्रू यानी कि वन रिटर्न करेगा। और यहाँ पर एक्सप्रेशन टू में फाइव ग्रेटर देन टू यानी कि यहाँ पर ग्रेटर देन ऑपरेटर यूज़ किया गया है और ये जो एक्सप्रेशन है ये भी ट्रू है, इसीलिए ये भी वन रिटर्न करेगा। तो यहाँ पर दोनों एक्सप्रेशन से हमको वैल्यू मिल गया जो लॉजिकल एंड के लिए दो ऑपरेंट का काम कर रहा है। अब लॉजिकल एंड ऑपरेटर अपने आप को एग्जीक्यूट करेगा और यहाँ पर देखिए लॉजिकल एंड तभी एग्जीक्यूट होता है जब दोनों एक्सप्रेशन से ही यानी कि दोनों ऑपरेंट से ही जो वैल्यू निकल कर आता है वो ट्रू हो। अगर दोनों एक्सप्रेशन से जो वैल्यू निकल कर आता है वो ट्रू है तो ही लॉजिकल एंड ट्रू रिटर्न करता है। अगर इनमें से एक भी वैल्यू false अगर निकल कर आता यानी कि वन ज़ीरो होता या फिर ज़ीरो वन होता तो लॉजिकल एंड वन की जगह ज़ीरो रिटर्न करता। तो इसी तरह लॉजिकल एंड काम करता है। तो चलिए लॉजिकल और को हम एक एग्जाम्पल की मदद से देख लेते हैं। लॉजिकल और भी एक बाइनरी ऑपरेटर है, इसीलिए इसको एग्जीक्यूट होने में भी दो ऑपरेंट की ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए लॉजिकल और के एग्जाम्पल के लिए हमने जो एक्सप्रेशन तैयार किया है ये भी दोनों एक्सप्रेशन में डिवाइडेड है, एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू। हमने लॉजिकल एंड के लिए जो एक्सप्रेशन यूज़ किए थे वही एक्सप्रेशन यहाँ पर भी यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ यहाँ पर ऑपरेटर को हमने चेंज कर दिया है, यहाँ पर लॉजिकल और ऑपरेटर प्लेस कर दिए हैं। तो यहाँ पर एक्सप्रेशन वन के लिए भी ट्रू रिटर्न कर रहा था, यहाँ पर भी वन रिटर्न करेगा यानी कि ट्रू रिटर्न करेगा, और एक्सप्रेशन टू के लिए भी वन रिटर्न करेगा। अब जैसे ही दोनों एक्सप्रेशन से रिजल्ट निकल कर आएगा तभी लॉजिकल और ऑपरेटर अपना लॉजिकल ऑपरेशन स्टार्ट कर देगा। जैसे एक्सप्रेशन वन से भी वन निकल कर आया है और एक्सप्रेशन टू से भी वन यानी कि ट्रू निकल कर आया है, तो यहाँ पर लॉजिकल और ऑपरेटर अपना काम शुरू करेगा क्योंकि दोनों ऑपरेंट से ही वैल्यू इसको मिल चुका है। अब लॉजिकल और ऑपरेटर तभी ट्रू रिटर्न करता है जब एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू किसी एक से भी ट्रू निकल कर आए तो ही ये ट्रू यानी कि वन रिटर्न करता है। और लॉजिकल और ऑपरेटर तभी false रिटर्न करता है जब दोनों एक्सप्रेशन का वैल्यू ही false हो, तभी रिटर्न करता है false यानी कि ज़ीरो रिटर्न करता है। इसी तरह लॉजिकल और ऑपरेटर काम करता है। तो चलिए लॉजिकल नॉट ऑपरेटर को भी हम एग्जाम्पल से देख लेते हैं। लॉजिकल नॉट एक unary operator है, इसीलिए इसको ऑपरेशन करने के लिए सिर्फ एक ऑपरेंट की ज़रूरत होती है, इसीलिए हम दोनों कंडीशन से इसको समझते हैं।
पहला कंडीशन है five not is equal to five। तो Logical NOT Operator क्या रिटर्न करेगा? जब भी ऐसा एक्सप्रेशन आता है जब कंडीशन में दोनों वैल्यू सेम नहीं हो, तब Logical NOT Operator true यानी कि वन रिटर्न करता है। और जब कंडीशन में five is equal to is equal to five, जिस लॉजिकल एक्सप्रेशन में दोनों वैल्यू अगर सेम हो किसी कंडीशन में, तो Logical NOT Operator false यानी कि ज़ीरो रिटर्न करता है। अगर कंडीशन false हो तो Logical NOT Operator true return करता है, और अगर कंडीशन ट्रू हो तो Logical NOT Operator false return करता है। इसी तरह Logical NOT Operator काम करता है। तो चलिए तीनों Operator के हम जो एग्जाम्पल दिखाए हैं उनको एक बार run करके देखते हैं। तो चलिए पहले Logical AND Operator को देख लेते हैं। यहाँ पर हमने तीनों वेरिएबल का यूज़ किया है, ए, बी और सी, और तीनों वेरिएबल में क्या क्या वैल्यू है वो हम यहाँ पर देख सकते हैं। A is equal to five, B is equal to five और C is equal to ten है। इसके अलावा रिजल्ट नाम का और एक वेरिएबल हमने लिया है जो रिजल्ट को स्टोर करेगा वो दिखाने के लिए। यहाँ पर हमने Logical AND Operator के लिए दोनों एग्जाम्पल तैयार किया है। यहाँ पर दो एक्सप्रेशन दिया गया है। तो चलिए एक बार run करके देखते हैं। पहले वाले एग्जाम्पल को देखिए, A is equal to is equal to B। यहाँ पर A का वैल्यू भी फाइव है और B का वैल्यू भी फाइव है, यानी कि five is equal to is equal to five, तो ये सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए ये वन रिटर्न करेगा। C ग्रेटर देन B, यानी कि C का वैल्यू है टेन और B का वैल्यू है फाइव, यानी कि टेन ग्रेटर देन फाइव जो भी सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कि ट्रू रिटर्न करेगा, वन रिटर्न करेगा। तो यहाँ पर एक्सप्रेशन वन का भी रिजल्ट आता है वन और एक्सप्रेशन टू का भी रिजल्ट आ रहा है वन। यहाँ पर Logical AND Operator दोनों एक्सप्रेशन से जो रिजल्ट निकल कर आया वन और वन, उसके बेसिस से अपना ऑपरेशन कंप्लीट करके वन रिटर्न कर रहा है। और दूसरा एग्जांपल देखिए, a is equal to is equal to B और c ग्रेटर देन b। यहाँ पर five is equal to is equal to five जो कि ट्रू रिटर्न करेगा, यानी कि वन रिटर्न करेगा। और एक्सप्रेशन टू में c लेस देन b यानी कि टेन लेस देन फाइव जो कि false है, यानी कि ज़ीरो रिटर्न करेगा। इसीलिए Logical AND Operator zero return किया, क्योंकि हम जानते हैं Logical AND Operator जब दोनों एक्सप्रेशन से ट्रू निकल कर आएगा तभी वन यानी कि ट्रू रिटर्न करेगा, और जब किसी भी एक्सप्रेशन से अगर false रिटर्न आता है तो Logical AND Operator zero यानी कि false रिटर्न करेगा। तो चलिए Logical OR Operator का एग्जाम्पल एक बार run करके देखते हैं। इस प्रोग्राम में भी हमने पहले वाला एग्जाम्पल ही लिया है, सिर्फ Operator को हमने चेंज कर दिया है और थोड़ा बहुत एक्सप्रेशन को चेंज किया गया है यहाँ पर। तो चलिए एक बार run करके देखते हैं।
तो चलिए आउटपुट को समझते हैं। यहाँ पर हमने तीनों वेरिएबल का यूज़ किया है, जिसका वैल्यू है a is equal to five, b is equal to five और c is equal to ten. यहाँ पर जो पहला वाला एग्जाम्पल है जिसका दो पार्ट है, एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू। एक्सप्रेशन वन पर a is equal to is equal to b यानी कि five is equal to is equal to five, जो कि सेटिस्फाई करता है, यानी कि ट्रू रिटर्न करेगा। यहाँ पर वन रिटर्न होगा। और एक्सप्रेशन टू पर देखिए c लेस देन b यानी कि टेन लेस देन फाइव, जो कि ट्रू है, तो इसीलिए वन रिटर्न करेगा। तो लॉजिकल और ऑपरेटर जो होता है वो एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू में से किसी भी एक का अगर वैल्यू ट्रू होगा तो ये ट्रू रिटर्न करता है, इसीलिए वन रिटर्न किया, यानी कि ट्रू रिटर्न किया। और दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, तो दूसरे एग्जाम्पल के जो पहला पार्ट है एक्सप्रेशन वन पर हम देखते हैं a not is equal to b यानी कि five not is equal to five, जो कि false है, यानी कि ज़ीरो रिटर्न करेगा। और एक्सप्रेशन टू पर हम देखते हैं c लेस देन b यानी कि टेन लेस देन फाइव, जो कि false है, तो यहाँ पर भी ज़ीरो रिटर्न होगा। तो यहाँ पर लॉजिकल ऑपरेटर क्या रिटर्न किया, ज़ीरो रिटर्न किया, क्योंकि यहाँ पर एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू दोनों में ही हमने ज़ीरो यानी कि false रिटर्न पाया, इसीलिए लॉजिकल और ऑपरेटर ज़ीरो यानी कि false रिटर्न किया। तो चलिए लॉजिकल नॉट ऑपरेटर का जो एग्जाम्पल था उसको रन करके एक बार देखते हैं। तो चलिए आउटपुट को समझते हैं। यहाँ पर हमने दो वेरिएबल का यूज किया है, दोनों वेरिएबल का वैल्यू ही सेम है, five, a is equal to five और b is equal to five. Logical not एक unary operator है, इसीलिए इसको एग्जीक्यूट करने के लिए सिर्फ एक ऑपरेंट की ही ज़रूरत होती है, इसीलिए यहाँ पर हमने दोनों एग्जाम्पल का यूज़ किया है, मगर हर एक एग्जाम्पल पे एक ही एक्सप्रेशन है। तो पहला वाला एग्जाम्पल को हम देख लेते हैं। यहाँ पर a not is equal to b यानी कि five not is equal to five, तो ये एक्सप्रेशन false है, इसीलिए ज़ीरो रिटर्न करेगा। लॉजिकल नॉट ऑपरेटर क्या करता है, अगर एक्सप्रेशन का जो रिजल्ट आता है वो false निकल कर आता है तो logical not operator true return करता है। अब सेकंड एग्जाम्पल पर आते हैं। इस एग्जाम्पल पर जो एक्सप्रेशन दिया गया है वो है a is equal to is equal to b यानी कि five is equal to is equal to five, तो ये सेटिस्फाई करता है, इसीलिए ये एक्सप्रेशन ट्रू रिटर्न करेगा। यानी कि लॉजिकल नॉट ऑपरेटर को अगर एक्सप्रेशन से false रिजल्ट मिलता है तो वो ट्रू रिटर्न करता है, और अगर एक्सप्रेशन से उसको ट्रू रिटर्न मिलता है तो logical not operator false return करता है, यानी कि जीरो रिटर्न करता है। ये तो था तीनों लॉजिकल ऑपरेटर का डिटेल में डिस्कशन, और नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे असाइनमेंट ऑपरेटर के बारे में।